कबर खनिया धाना थाना शेतिर से हे जुहाग राम चमरो आ की रहने वाली 27 वर्षियों महिला राम मूर्ती केवट पतनी देविंद्र केवेर गाव की ही आशिक शेर सिंग लूदी 28 वर्ष के साथ फरार हो गए कि 21 अपरेल को सुबह 5 बजे मेरी भैस खो गई थी मैं जिसे ढूंडने गया था जब मैं घर वापस आया तो मेरी पतनी और बच्चे नहीं मिले जिनको मैंने गाव में सभी जग्या पता किया पर नहीं मिले फिर मैंने खनिया धाना थानी चाकर गुमशुदगी का मामला दर् पताया कि दीदी दोनों बच्चों को लेकर गाव के ही शेर सिंग लूधी के साथ भाग गई है जब मैंने गाव में जाकर शेर सिंग लूधी का पता लगाया तो पता चला कि उसी दिन से शेर सिंग भी गाव से फरार है और उसका फोन भी बंदा रहा है जब उक्ति यूब कि पहले भी ऐसी घटना हो चुकी है जब मैं पूने में काम करता था तब भी शेर सिंग ने मेरी ससुराल में पत्नी के पास आता जाता रहता था खन्याधाना से शिवकांत सोनी के रिपोर्ट अब भी पत्रों के उमर किसी लड़की की साथ साल लड़का की पास साल यह तो अब उस्वाइब नहीं घर पर था लेकिन सुवह था मैं उसने भैच चोड़ दिया तो मैं भैस को ढूनने के लिए तो मैं बापश आया बारा साड़े-बारा एक बज़े तक घर पर घर पर मैं करना तो मैं वासा पर जरू के लड़की तो मैंने इसली ऐसे आप सब्सक्राइब हरो कि पोई तो वाग दो ऑल नहीं हिसे तय। में पांतन में हर वाराता था वो क्या नालम हो शेर सिंग दाज्पूर कहां काई यह ने बाद यह रहने वारा ग्राम चपरदू अधर रुकावन का हाँ पूरा संदे है उसको सब को मालूम है कि सेर सिंग मेरी बीबी को रखे है आपकी साली ने आपको क्या पता है वो सेरु वान वाले यह यह पता नहीं यह नहीं काल लगेगा वो सेकल करता है व टोकर पूचा उनका प्र chromाना है कैना हम हम मुक्शं के अगर खाले लेकिन हम क्या करा मे बुल करें और अम हम चले हम क्या करें मैंने इसको सुन को एपन की आता हुआ घर पासी की ई है ने वो बैसी गुम्सुम की है हाँ हाँ